सपनों में सांप आना बहुत ही सामान्य है, लेकिन हर किसी के लिए इसका मतलब अलग-अलग हो सकता है। सांप कई बार डर का प्रतीक माना जाता है तो कई बार ये बदलाव और शक्ति का भी संकेत होता है। आमतौर पर सांपों का हमारे अवचेतन मन के गहरे विचारों से दिखना जोड़ा जाता है। अगर आपने सपने में सांप देखा है तो इसका क्या मतलब हो सकता है, आपकी ज़िंदगी में क्या कोई बड़ा बदलाव आने वाला है, पर यह बदलाव सकारात्मक होगा या नकारात्मक, ये जानने के लिए आपको और गहराई में जानना होगा। अब जानते हैं कि सपने में सांप किस तरह से दिखाई देता है और इसका क्या मतलब हो सकता है। अगर सपने में सांप काटते हुए दिखता है तो इसका मतलब हो सकता है कि आपकी ज़िंदगी में कोई समस्या है जो आपको परेशान कर रही है, या ये एक चेतावनी भी हो सकती है कि आप अपने दुश्मनों या जो भी लोग आपको धोखा दे सकते हैं उनसे सावधान रहें। अगर सपने में सांप आपका पीछा करता है तो ये दर्शाता है कि आप अपनी भावनाओं से डरे नहीं और भागे नहीं। शायद आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा मुद्दा हो सकता है जिसको आप फेस करने से बच रहे हैं, तो आपको करना बस यही है कि आपको उसका सामना करना है। अगर सपने में सांप अपनी केचुली उतार रहा है तो इसका मतलब है कि आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव आने वाले हैं। सांप की केचुली छोड़ना नए आरंभ और विकास का प्रतीक होता है। तो बहुत बार हिंदू में जो भी लोग हैं, वो लोग जो हिंदू धर्म को मानते हैं उनको भगवान शिव को सांप का प्रतीक मानते हैं। तो शक्ति, पुनर्जन्म और अनंतता का भी यह संकेत होता है। तो दोस्तों, ये था सपने में सांप देखने का मतलब। उम्मीद है कि आपको यह जो वीडियो है वो अच्छी लगी होगी और सपनों को आप थोड़ा और बेहतर समझ पाए होंगे। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएँ कि कभी आपने सांप देखा है या नहीं। मिलते हैं अगले वीडियो में और दिलचस्प सपनों के मतलब जानने के लिए। तब तक के लिए खुश रहिए और अपने सपनों को समझने की कोशिश करते रहिए।